आप अपने लड्डू गुपाल जी के लिए बनाएं कॉटन का इस तरीके का ड्रेस जो की लड्डू गुपाल जी के लिए बहुत ही आनमदायक पुशाख है और इसे बनाना बहुत ही आसान है बहुत जल्ब बन जाते हैं अगर मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें और फिर्ण्स देखी लेड़ू बोपाल जी को पहनाने के बाद कितने सुंदर लग रहे हैं लेड़ू बोपाल जी मैंने यहाँ पर कॉटन का फैबरिक ले रखी हूं प्रिंटेट जिसकी लंबाई चौराई है थ्री इंच इंटू थ्री इंच का मैं यहाँ पर दो पीस ले रखी हूं और इसे इस तरह से फोल करने हैं दो बार और फोल करने के बाद बिल्कुल बराबर से फोल करने हैं और हाफ इंच का मैं इस तरीके से मेजर्मेंट टेप को पकरते हुए मार्क लगाऊंगी दोनों तरब से मुझे इस तरीके से मार्क लगानी है और अब दोनों मार्क को मिलाते हुए इस तरीके से राउंड से देने हैं और इसे मैं यहाँ पर कट करूंगा और यह देखिए बढ़ियां सा राउंड से बनकर बिल्कुर तयार हो चुके हैं दोनों पीस और दोनों पीस को मुझे एक सीधे के उपर से और एक सीधे को रखते हुए उल्टे कर लेने हैं और इस तरीके से मुझे पूरे राउंड से को मैं स्टीच करूंगी मैं यहाँ पर हातों से ही स्टीच कर रही हूं और बक्या जो स्टीच बोलते हैं न मैं बक्या स्टीच से स्टीच कर रही हूँ बक्या स्टीच को स्टेम स्टीच भी कहते हैं मैंने पूरे ही इस डेस में बक्या स्टीच स्टेम स्टीच करी हूँ और ये स्टिच करने से बहुत हिसलाई मजबूत होते हैं कहीं से भी खुलते नहीं हैं आप लोग सिर्फ रन स्टिच से भी स्टिच कर सकते हैं पूरे ड्रेस को और ये स्ट्रीच हो चुके हैं अब मुझे इसे सीधे करने हैं देखिए सीधे करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है फोल के अंदर से एक फैब्रिक को निकालिए और इसके बार इस तरीके से सीधे कर लिजे बहुत ही आसान तरीके सीधे हो जाते हैं और बहुत ही बरियां सा राउंड से बनकर तयार हुए हैं बिल्कुल पर्फेक्ट राउंड से बने हैं और गाइज मैं यहां पर 3x3 इंच का फैब्रिक ली थी तो आप लोग यहां पर 3.5 इंच का फैब्रिक ले सकते हैं मैंने यहां पर इस तरह का कॉटन का वैट कलर का मैं लेस ले रखी हूं जिसे मैं चारों तरफ से लेस को स्टीच करनी है और यहां पर मैं 3.5 इंच फैब्रिक किसलिए बोल रहे थी क्यूंकि मेरा मेजर्मेंट ज़रा गलत हो गया है तो मैं फैब्रिक को बीना मोरे ही लेस लगानी पर रही मुझे आप लोग अगर ज़रा एक्स्ट्रा फैब्रिक लीजिएगा तो फिर साइड में फैब्रिक को मोर कर आप लोग लेस को लगा सकते हैं तो बहुत ही नीट एंड क्लीन स्टीच होंगे और दोनों फैब्रिक को बिल्कुल बराबर से पकरते हुए लेस को बराबर से पकरते हुए यहाँ पर स्टीच करनी है और कॉर्णर में जड़ा सा लेज को इस तरह से खोल कीजिए और इस तरह से सेप देते हुए स्टिच करेंगे तो बहुत बढ़िया सा सेप आते हैं बहुत ही अबसुरत सा बनकर तयार हुए यहाँ पर और मैंने बिना मोरे ही स्टिच करी हूं पर ज्यादा फर्क नहीं परे हैं मैंने सपाई से कट कर ली हूं और अब मुझे एक और फैब्रीक लेनी है जो मैं कॉंट्रस्ट में ले रहे हुँ टू इंच इनि टू सेक्स इंच का मैं दो पीस ले रहे हूं ये अस्तर का फैब्रिक है मैं यहां पर तीनु साइड से दोनों फैब्रिक को एक साथ रखते हूगे मुझे स्टीच करनी है अब स्टीच हो चुके हैं तो मैं यहाँ पलट कर सिधा कर लूगे और इस पट्टी में भी मुझे सेम लेस लगानी है दोनों तरब से और मैंने यहां पर हाफ इंज के करीब छोड रखी हूँ लेस नहीं स्टीच करी हूँ वहां पर मुझे पट्टी के तरह स्टीच करनी है डोरी डालने के लिए नीफा बनानी है मुझे इसलिए मैंने छोड रखा है और लेस को देखिए मैं इस तरीके से यहां पर स्टीच उपर के तरफ मैं पूरे फैब्रिक में लेश को रखनी है और जहां पर मैं नीफा को लगानी है मुझे वहां पर मैं तीर्चा लेश को रखते हुए स्टीच करनी है और मैंने डोरी के साथ मैं लटकन स्टीच करके रखी हूँ और लटकन के लिए मैंने दो पीस ले रखी हूँ टू इंच इंटू टू इंच का इस तरीके से फोल्ड करनी है फोल्ड करने के बाद इसमें डोरी को डालते हुए बर्यां से स्टीच कर लेनी है और स्टीच हो जा कि अब मुझे चूली और पट्टी दोनों को एक साथ स्टीच करनी है तो पट्टी को सिधा करके लीजिए उसके उपर से चोली को भी सिधा करके पकड़नी है और इसका जो कॉर्णर आएगा बिल्कूल पट्टी के सेंटर में इस तरीके से पकड़नी है और पीछे से बरियां से स्टीच कीजिए मैं ब और अब मैं डोरी को डालते हुए नीफा को स्टीज करूंगी और इस तरीके से देखिए ठाकुर जी का डेस बिल्कुल बनकर त्यार हो चुके हैं बहुत ही खुब्सुरत डेस है समर में बिल्कुल काना जेक लिए परफेक्ट है अगर आपनों कोई वीडियो पसंद आया तो क्लिज लाइक शेयर कमेंट करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और फिल्म मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए राधे राधे फ्रेंड्स